हे फ्रेंड्स, तो काफी क्विक REVIEW में बात करेंगे फिल्म Vedaa की, जिस फिल्म के ट्रेलर को देख करके मुझे ये बात बहुत ही अच्छी तरीके से पता चल गई थी कि मेकर्स अपनी मास ऑडियंस को काफी अच्छी तरीके से टारगेट करते हुए एक हार्ड हिटिंग फिल्म देना चाहते हैं, जिसकी डिटेल में और आगे जाने से पहले आ जाए अगर कहानी पर, तो कहानी Vedaa के कैरेक्टर की है, जिसे वो कहते हैं ना कि समाज में दबाया जाता है और उन्हीं सभी से ऊपर उठ करके वो उसके समाज के साथ साथ खुद के लिए भी कुछ करना चाहती है, जिन सब में उसकी मदद जॉन अब्राहम का कैरेक्टर अभिमन्यु करेगा, जिसे स्पेशल फोर्स आर्मी से कोर्ट मार्शल कर निकाल दिया गया है। क्यों, उसका रीजन तो आपको फिल्म देख करके पता चल जाएगा। जिन सब पर यह फिल्म अपनी पकड़ शुरुआत से ही इतनी ज्यादा इंटेंस बना लेती है कि आप वो कहते हैं ना कि फिल्म का अंत जब तक ना हो जाए, वो भी हाँ एक सेटिस्फाई एंडिंग के साथ, तब तक तो सीट से नहीं उठोगे, हाँ सिवाय इंटरवल को छोड़कर। लेकिन अगर ऐसी स्टोरी में विलन पावरफुल ना हो तो फिर वो कहते हैं ना कि फिल्म का बैलेंस कहीं ना कहीं डगमगाता है। तो उन सब के लिए आशीष विद्यार्थी के साथ साथ अभिषेक बैनर्जी का कैरेक्टर, जिनका नाम शायद इस फिल्म में जितेंद्र प्रताप सिंह है, तो वो भी आपको नजर आ जाएंगे, जिनकी एक ही वीक में दो अलग अलग परफॉर्मेंस देख करके मैं तो शॉक्ड हूँ कि भाई इस एक्टर ने कहा स्त्री में जना के कैरेक्टर में हमें जितना ज्यादा हंसाया था, तो उतनी ही ज्यादा नफरत आपको इस फिल्म में उनके कैरेक्टर को देख करके होगी। और हाँ, उनके साथ में जितने भी बाकी दूसरे विलेंस नजर आएंगे वो भी। बाकी तमन्ना भाटिया इस फिल्म में एक्सटेंडेड कैमियो में है, जिनसे हटकर सबसे पहले अगर कास्टिंग की बात की जाए तो मुझे लगता है कि शर्वरी की कास्टिंग को लेकर के जो मेरे थोड़े बहुत डाउट्स थे वो डेफिनेटली अब इस फिल्म को देख करके पूरी तरीके से दूर हो गए हैं, क्योंकि एक्टिंग किसे कहते हैं उन्होंने वो चीज धीरे धीरे जो प्रूव की है मेरी नजर में, अब Vedaa Film में उससे वो पूरी तरीके से उभर कर आती है। यानी अब एक्टिंग के मामले में उन पर मुझे किसी भी तरीके का शक नहीं है, ये बात तो मैं आपको अभी ही कंफर्म कर बता रहा हूँ, जिन्हें अब फ्यूचर में भी मैं इसी तरीके के चैलेंजिंग रोल करता हुआ देखना चाहता हूँ। क्योंकि बात रहे एक्सेंट की, तो जहां महाराजा फिल्म में उन्होंने एक गुजराती एक्सेंट के साथ प्रेजेंट कर कर दिखाया था, उससे तो हम कन्विंस ही हो गए थे कि शर्वरी की एक्सेंट पर पकड़ कितनी ज्यादा अच्छी है। और वहीं दूसरी तरफ मुंजिया में उन्होंने एक महाराष्ट्र गर्ल का रोल प्ले किया था, जो कि ऑब्वियसली उनसे अच्छा तो कोई प्ले नहीं कर सकता। और अब यहाँ पर फिर से एक अलग एक्सेंट के साथ, वो भी मेकर्स के भाई हेड्स ऑफ डिसीजन के साथ, जिन्होंने इस फिल्म में एक्सेंट बाकी फिल्मों की तरह मारे तारे वाले तक नहीं बल्कि एक्चुअल मारवाड़ी कैसे होती है वैसी ही रखी है, जिस चीज को मैं बार बार अपने हर REVIEW में पॉइंट आउट भी करता हूँ। और फिर उसके बाद बात की जाए जॉन अब्राहम की, तो जॉन अब्राहम को लेकर के मेकर्स ने जिस तरीके का डिसीजन लिया है वो भी अच्छा ही है। रीजन की बात करें तो जॉन अब्राहम को फैंस बिल्कुल इसी अवतार में स्क्रीन पर देखना चाहते हैं, जिसे उन्होंने हंड्रेड परसेंट इस बार तो बहुत ही ऑनेस्टी के साथ प्रेजेंट किया है, जहां पर फिल्म के पूरे फर्स्ट हाफ में एक हार्ड हिटिंग मैसेज के साथ ये पूरी फिल्म जो अपना फ्लो बना करके चलती है, तो वही सेकंड हाफ वो कहते हैं ना कि फर्स्ट हाफ के बिल्डअप के बाद एक जंग में पूरी तरीके से तब्दील हो जाता है, वो भी इतनी अच्छी तरीके से जिसे थिएटर में मास ऑडियंस देख करके एंजॉय करे। क्योंकि आज की तारीख में मास ऑडियंस को वो कहते हैं ना कि एक्शन के नाम पर जिस तरीके का बेवकूफ बनाया जा रहा है, ये फिल्म उन सब पर एक काफी अच्छा सा फ्रेश टेक है जो एक्शन को थोड़ा ज्यादा सीरियस लेते हुए अपनी पकड़ को बनाए रखती है। इसके अलावा फिल्म के कैमरा शॉट्स भी कुछ एंगल्स में बहुत ज्यादा अच्छे हैं, खास करके अगर एक सीन को पॉइंट आउट करूं जहां पर शर्वरी को कुछ लोग पकड़ करके मारते हैं तो कैमरे का एंगल ड्रोन की मदद से काफी ज्यादा दूर भी लिया जाता है, यही बताते हुए कि समाज किस तरीके से हो रहे अत्याचार को यूं ही खड़े रहते देखता है। बाकी फिल्म की कहानी तो ऑब्वियसली ट्रू इंसिडेंट से ही बेस है, जिस पर वो कहते हैं ना कि फिल्म पर एक्शन और मास ऑडियंस का तड़का लगाते हुए, जैसे कि मैंने कहा, उन ऑडियंस के लिए एक अच्छी फिल्म बनाई गई है। और फिर इससे हटकर फिल्म के डायरेक्शन की बात की जाए तो फिल्म का डायरेक्शन भी काफी ज्यादा अच्छा है, जो एक्शन में कई सारी अलग अलग चीजों को ट्राई कर रहा है। और इसी से अगर एक्शन पर आए तो फिल्म के एक्शन भी इतने ज्यादा तो रियल रखे गए हैं कि मास ऑडियंस उनसे बहुत ही अच्छी तरीके से कनेक्ट कर कर ये सीखे कि असल मायने में मास ऑडियंस के लिए आज की तारीख में फिल्म बनाई जाए तो उनका स्टैंडर्ड किस तरीके का होना चाहिए। क्योंकि मैं थक गया हूँ अब उस तरीके की फिल्में देख करके जहाँ पर एक्शन के नाम पर वो कहते हैं ना कि मतलब कुछ भी वाला हिसाब निकल करके आता है। और फिर इसके अलावा फिल्म का बीजीएम और टेंस मोमेंट को भी अच्छी खासी ही जगह दी गई है, जिनमें फोटो, कलर करेक्शन, सिनेमाटोग्राफी भी ये सब कुछ भी ठीक है। बात रही फिल्म की लेंथ की, वो थोड़ा और कम हो सकती थी जिससे कि ये फिल्म बहुत ही ज्यादा फास्ट पेस की बन जाए। बाकी अब इससे हटकर फिल्म की रेटिंग्स की कैटेगरी की बात की जाए तो मास ऑडियंस डेफिनेटली इस फिल्म को ए माइनस की कैटेगरी में रखेगी। तो वहीं बात की जाए क्रिटिक्स की तो क्रिटिक्स इस फिल्म को बी की कैटेगरी में रखेंगे, जिनसे हटकर मैं मेरा ओपिनियन दूं तो मेरी नजर में ये फिल्म बी की कैटेगरी की है। जिन सब पर मैं यही कहूंगा कि थिएटर में एक्शन लवर्स अगर कुछ इस हफ्ते अच्छा देखना चाहते हो तो Vedaa मस्ट वॉच बनती है, जिस फिल्म को उन्हें बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। बाकी अब आपकी क्या राय है वो आप मुझे कमेंट में लिखकर बताइएगा कि Vedaa आपकी उम्मीदों पर कितना खरा उतरी है। बाकी फिर क्या, खत्म करते हैं वीडियो को यहीं पर। मैं हूं Aziz, movies talk show channel like share और Subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.